असलाम हूं अलेकूम गर्मा गरम सोंदी खुश्बू वाली बहुत ही ज्यादा मज़ेदर पालक गोष्ट की रेसिपी हैदरबादी स्ट्राइल में आज आप लोगों के लिए लेके आई हूं इसे आप सेव करके रख लें रमजान में इसे जरूर ट्राइब करें पालक एक टीस्पून हल्दी थोड़ासा नमक अपने टेस्ट के हिसाब से दाल लें दो प्यास एक सो सतर ग्राम है ज्यादा बारी काटने की जरूरत नहीं है कभी इंग्विडियन्स अच्छे से मिक्स कर लें प्लेम को हाई पर रखके दो से तीन मिनिट के लिए भून लेक इसमें एक ग्लास भरके पानी दाल दें अब प्रेशर कुल करके ऊपर लिट बन करें सीटी लगाई है हाई फ्लेम पे एक सीटी आने में एक सीटी के बाद फ्लेम को लोग पे रख दें दस मिनिट के लिए एक सीटी आ चुकी है फ्लेम को लोग पे रख दें दस मिनिट के लिए दस मिनिट हो चुके हैं गोश्ट हमारा अच्छे से गल चुका है इसे हम एक दूसरे वेजल में ट्रैंसर कर लेते हैं इसमें हम लाल मिच काउडर दाल देते हैं देर चमच याने वन एंड होफ टी स् मेथी के पत्ते यह 20 ग्रैंड है अच्छे से दो के दालिए है इसे दालने के बाद हमें हाई फ्लेम पे फिर से भूनना है एक से दो मिनिट के लिए भूनिए इसे पालक गोश्ट में बहुत हाँ सुन्दा पनाता है मेथी के पतों को अच्छे से भूनने के बाद नेक्स चमिस में पालक दाल देते हैं देखिए इस चार सो पचास ग्रैम पालक है अच्छे से काट के दो के दालिए पालक को ऐसे ही दो मिनिट के लिए हाई फ्लेम पे पखने देखिए एक से दो मिनिट हो चुको है अब धीरे से इसे मिक्स कर लेते हैं अब फ्लेम को लो पे रख दें इसके ओपर लिद बन कर दें पालक अच्छे से गलने तक ऐसे ही लो फ्लेम पे पकाते जाए है हर एक मिनिट के बाद आप चेक करिए पालक बहुत चल्दी गल जाती है ज्यादा वक्त नहीं लगेगा इसलिए हमें पानी दाले की बिलकुल भी जरूरत नहीं है देखे बहुत सारा पानी लिक्राए है और थोड़ा सा गला लेते हैं पालक गोश्ट हमारा सब करने के लिए रेडी है पालक अच्छे से गल चुपी है साथ थोड़ी है इसे आप और थोड़ा सा ड्राइडी कर सकते हैं थोड़े लोगों को इस तरह से ग्रेवी पसंद होती है थोड़े लोगों को बहुत ज्यादा ड्राइड आपके उपर डिपेंड है इसे आप रोडी के साथ खाईए बहुत बहुत नगाएगा या प्लेन चावल के साथ भी मिक्स करके खा सकते हैं पालक और गोष्ट बहुत टेस्टी होती है आप चाहें तो चिकन यूज़ करके भी रेसिपी बना सकते हैं तब प्रेशे को गरगी ज़रूरत नहीं पढ़नेगी डिरेकली इसी तरह पैन में बना लेगा इसे ही रमजान स्पेशल रेसिपीस में लेके आती रहूंगी इसलिए अभी चैनल कुक इद फैम को सब्सक्राइब कर लें बेल अकॉन प्रस कर दें आल सरे कर लें नोडिफिकेशन के लिए इस वीडियो को शेर जरूर करें लाइक करें अगर पसन आए तो और कॉमेंट मे बताएं रेसिपी कैसी लेगी शुक्रिया